अब कैसे आप सब उमीद करती हूं आप सब अच्छे होंगे सो आज मैं आपके लिए एक बार फिर से लेकर आगी हूं बाहनी सिल्क साड़ी ड्रैपिंग काफी एजी टिप्स एंड ट्रुक्स फेयर की हैं जिनकी हर्प से आप अपनी सिल्की साड़ी को एजली एंड परफेक सबसे पहले तो यह मेरी साड़ी साड़ी वेर करने से पहले पिटी कोट फूड़ एंड ब्लाउंच वेर कर लिया फूड़ देखे हील वाला इसलिए पहले वेर कर लिए ताकि साड़ी बांदे के बाद उची नीची ना हो जाए तो अब हम अपनी साड़ी को खोलेंगे तो और एक secured करने तरफ साड़ी प्रचेश सरी आपनी प्रॉचस करने है पर साडी स्कशिक्यGame का है तो इसे i कैणłę की तो इससे एक रखेंगे राइड साईड के अर और सामने के पार trip करेंगे उपर यह यह निए mechanism tuk करते हैं तो पहले मैंने राइट में टक किया फिर लेफ्ट में इसके बाद जो सामने का पार्ट बच जाता है इसको अच्छे से पेटिकोट में इंसर्ट करना होता है ताकि फैब्रिक सामने फ़र्स के टमी फूली फूली ना दिखे सामने का पार्ट टक हो जाने के बाद में टकिंग कर लेते हैं इस तरह से में फर्स्ट राउन की जो बेसिक टकिंग है वो नीट क्लिन टाइट फिटिंग होती है जिससे हमारा लोग पॉफेक्ट नजर आता है अब हम साड़ी को लेते उसके पलु वाले पोशन पर जाएंगे सीधे नहीं जाते नहीं तो साड़ी सकती है तो पलु वाला पोशन हमें लेना है बैक से घुमाते हुए राइट की ताफ निकालेंगे एंड यहां पर देखिए पलु वाला पोशन सामने ले कराना है तो पलु का जो दूसरा कॉर्णर दीख रहा है आपको नीचे की तरफ उससे इस तरह से अपने लेफ्ट हैं आप इंच के करी फैबरिक छोड़का इसमाल फिंगर थमसे पकड़ना है सामने की टूफिंगर को कैंची किता करते हैं तो इसमें फैबरिक को फसाते हों वन बाई वन प्लीट बना रहे हैं यहां पर आपको ध्यान रखना है कि आखरी जो प्लीट होती है ना जो अंदर की किताफ होती है उसका डिरेक्शन कभी भी राइट किताफ होना चाहिए हलकी सी चोड़ी है तो इसे में चोड़ी ही रखोंगी एंड इसता से प्लीट बन गई है तो देखिए प्लीट बन चाने के बाद यहां पर अगर आप बिगनर है तो सिक्योर करें अदर्वाजी क्योंकि फैबरिक काफी ज्यादा सॉफ्ट है तो इसकी प्लीटे देखिए इसली से सेट हो जाएंगी अब इसे ना हमें आइरन भी करने की ज़रूरत नहीं है बस ऐसे में सोल्डर पे रख लूंगे और बिल्कुल आइरन की हुई दिखेगी अब हम आगे की प्लीट अगर सिल्की साड़ी सॉफ्ट है तो इसका फैब्रिक सॉफ्ट है देखिए इसली से हमें नज़र आ रही है इतना पॉर्शन अगें हमने अरेंज किया है लेफ्ट वारे सोल्डर पे रखते पल्लू के लिए हम देख लेंगे मैं घुटने से नीचे रखी हूं पल्लू हमा और ब्लाउच के सॉल्डर में पल्लू को सिक्योर करना है तो जो ब्लाउच के सॉल्डर के स्टिचिंग में उस से एक या दो इंच बैक में जाएंगे पल्लू की प्लिट्स और ब्लाउच के फैब्रिक को एक साथ पकड़ लेना है सेफटी पीन आपको ब्लाउच के अंदर होता है ना देखिए यह वाला इसको आपको अपने चेस्ट पर सेट करना है तो थोड़ा सा इस तरह से क्रॉस में रखते हो हम सेट करते हैं पलू वाला फैब्रिक बैक से घुमते हुए लेफ्ट की तरह आ जागा लेफ्ट वाले हैं पकड़ लेना है और जो सोल्डर की प्ली होता है सेफ्टी पिन की हपसी तो बॉर्डर आपका बिल्कुल भी मुड़े ना ध्यान रखना है टाइक लिसे खीचते हुए यहां पर देखिए आपको राइट की तरह सिक्योर करना है थम को पीटी कोट के अंदर इंसर्ट करना है बड़ी सेफ्टी पिल लेनी है सेफ्ट पिन में प्लास्टिक जरूर अटैच करें ताकि सारी फसके ना फटे इसमें पेटी कोट को लेते हुए जिगजग स्टाइन में सेफ्टी पिल लगाएं अब हीप वाला पोशन हमारा फीटेड हो गया है अब हमें हीप की प्लीटे बनाने तो थोड़ा सा फाबरिक पकड़ कि सारी पिन का इस्तेमाल करें क्योंकि स्टैफ्टी पिन ज्यादा तर अवाइट करनी होती है इससे मारी सारी डेमेज नहीं होगी एंड ही प्लीटे भी बन गई है अब देखिए जितनी भी सारी आप बच गई है इनकी हम प्लीट बनाएंगे से यहां पर आप राइट ले के बाद जो स्माल फिंगर अलग दिकर इसमें फाब्रिक को फसाते हो सामने लाकर थम से पकड़ना है और इस तरह से हम वन बाई वन प्लीट बनाएंगे फिंगर के उपर से घूमकर प्लीट बनती है तो काफी चोड़ी-चोड़ी बनती है और पकड़ भी अच्छी होती है अगर आप बिगनर होना तो इस वाले ट्रिक से प्लीट को बनाना ट्राइ करो आप इससे आपकी किसी भी टाइप के फैब्रिक के प्लीट इसली से बन जाती है और यहां पा देखे जब हम प्लीट बनाते हुए आते हैं तो लास्ट मेना आपको एक प्लीट का फैबिक सेट कर लेना है इन्हें प्रेस करने की जरूरत नहीं परती है बस आप इस्ता से जटक दोगे और यह खुद बेखुछ सेट हो जाती है अब उपर साइट से अरेंज करेंगे बॉडर से बॉडर मिलाते हुए साथ में हाफ आफ सेंटीमीटर का गैपिंग रखते हुए हाफ को खोलेंगे राइट सैट में जितना भी एक्स्टा फैब्रिक घस को लेते हुए पहली प्रीट को चोड़ी करेंगे और यहां पर देखिए ऐसे हमारे राइट साइट का एक्स्टा फैब्रिक भी मैनेज हो गया और जो पहली प्रीट अच्छे से से नहीं होती हो वह बी का और पकड़ते हुए और यजश करेंगे यग की पर कड़के टक नहीं करना हो सकता हुँ हो सकता है कोई सब्स्क्राइब के सामने की प्लीट को तब तक ना चोड़ी जग तक होड़ी जाए थोड़ा सा मैं शेती हुँ हुँ ताकि फैब्रिक अंदर तक चली जाह हैं यहां पर हमारी प्लीट अच्छे से टक हो गई है अब आप देखेंगी तो राइट साइट की तफ थोड़ा बहुत पार्ट ऊपर रह जाता है तो इसको यहीं पर टक करेंगे सामने की प्लीट को दबाए रखेगा ताकि वह इधर उदर ना हो और राइट साइट का यह पार्ट इस्टमार से स्क्योर करें अब यहां पर मैं साारी पीन का इस्तेमाल कर रही हूँ जैसा कि मैंने पहले इन पहले बताई यह सड़ी पीन सारी को डमेज नहीं करती है तो प्लीर स्मारी से कोahaner हो गई हैए मगस सुप्लेट है तरह से आप इसली अंपरफेक्ली अपनी सिल्की सारी को ड्राप कर सकती हैं उमीद करती हूं कि वीडियो आपके लिए हालफोर रही होगी अगर हालफोर रही तो वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा इसी तक यह और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को करना ना भूलेगा साथ में बैला कान जरूर प्रेस कीज़ेगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे कोई भी रिक्वेस्टेड वीडियो या सुझाओ कोमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजेगा सो मैं मिलती हूं आप से अपने एगली वीडिय में तब तक के लिए कीपी स्माइलिंग टेक केर बाई